आज हम आपके लिए लेके आए हैं rajma ki kheti कैसे करें। तो किसान भाइयों, जो हमारे चैनल पर पहली बार जुड़े हैं वे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, क्योंकि आने वाली जो वीडियो है हमारी वो आपको मिलती रहे। तो किसान भाइयों, मैं Amit Chauhan, CHAUHAN AGROFARM YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आपने हमारी पहले भी rajma ki kheti के बारे में जानकारी देखी और हमारे साथ जो किसान भाई जुड़े हुए हैं उनसे हम दिखाएंगे अब राजमा की हार्वेस्टिंग के बारे में। और यहाँ पर देखो, सभी पूरे खेत में हार्वेस्टिंग हो चुकी है और अब इसकी थ्रेसिंग होनी है। तो हम किसान भाई से जुड़ते हैं, उनसे जानकारी लेते हैं। सर नमस्कार।
जी नमस्कार सर, नमस्कार।
सर, पहले किसान भाइयों को अपना एक छोटा सा आप परिचय दीजिए।
आ, किसान भाइयों, आप सभी को मैं नमस्कार। मेरा नाम ऋषभ चौहान, मैं गांव औरंगाबाद, जिला हरिद्वार, उत्तराखंड से हूं और पिछले चार सालों से मैं जैविक खेती करता हूं। जैविक खेती के साथ साथ मैं rajma ki kheti भी करता हूं। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये मेरा दो एकड़ का खेत है जिसमें मैं rajma ki kheti कर रहा हूँ।
जी जी। सर, जैसे कि आपने कहा ये दो एकड़ का खेत है, तो हम देख पा रहे हैं यहाँ पर इसकी राजमा की हार्वेस्टिंग हो चुकी है।
जी। जी जी।
तो अब इसका मतलब राजमा ये पक्के पूरा तैयार हो चुका है, तो अब इसकी थ्रेसिंग होनी बाकी है।
जी। जी।
तो सर, किसान भाइयों को बताइए, जैसे आपकी ये फली है तो इसमें कितना बीज इसका मतलब निकलता है?
जी जी। देखो किसान भाइयों, rajma ki kheti एक ऐसी खेती है जो नगद की खेती है और rajma ki kheti करना बहुत ही अच्छा है।
जी जी।
ये जैसे कि आप देख रहे हैं, इसकी बुआई की जाती है जनवरी महीने में राजमा की।
जी जी जी।
जनवरी महीने में इसकी बुआई की जाती है। प्रति एकड़ 35 से 40 किलो बीज लगता है। हर प्रकार की मिट्टी में इसकी बुआई की जा सकती है। अगर आप उत्तराखंड हैं, यूपी, हरियाणा और पंजाब से हैं तो इसकी आप बुआई कर सकते हैं जनवरी महीने में, पहली जनवरी से लेके 10 फरवरी तक। अगर आप मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु या इन राज्यों से हैं तो आप इसकी बुआई अक्टूबर से नवंबर महीने में करेंगे। और राजमा की खेती एक ऐसी खेती है किसान भाई जब इसे लगाता है तो अच्छी आमदनी इससे कमा सकता है। मात्र 100 दिन की फसल है ये।
अरे सर, जैसे आपने कहा अक्टूबर में कर सकते हैं मध्य प्रदेश वगैरह में, अगर वहाँ जनवरी में कर ले तो कोई समस्या है?
जी। जी देखो क्या होता है, अगर आप वहाँ पे होती है गर्मी ज़्यादा, अगर मैं जनवरी महीने में लगाएंगे तो उनके यहाँ फरवरी में टेम्परेचर इतना ज़्यादा हो जाता है कि राजमा की फसल ख़राब हो जाएगी।
जी जी। जी जी जी।
और अगर मैं अक्टूबर महीने में करते हैं तो थोड़ी ठंड रहती है, पाला वहाँ पर नहीं पड़ता है।
जी।
तो मैं अक्टूबर नवंबर में महीने में बोते हैं तो फरवरी तक उनकी हार्वेस्टिंग या जनवरी के लास्ट तक उनकी हार्वेस्टिंग होकर तैयार हो जाता है। अगर हम यूपी से हैं और उत्तराखंड से तो हम जनवरी महीने में बोते हैं, तो क्योंकि दिसंबर तक हमारा पाले का समय चला जाता है, जनवरी में हम बो देते हैं।
जी जी।
इसकी बुआई जैसे मूंगफली की बुआई करते हैं, मक्का की बुआई करते हैं हल के पीछे, तो इस तरीके से इसकी बुआई की जाती है।
जी जी।
अच्छा सर, जैसे कि आपने बताया पैंतीस से चालीस किलो ये एक एकड़ में बुआई के समय लग जाता है।
जी।
अगर किसी किसान भाई को बीज मंगाना हो आपसे तो वो कैसे संपर्क करके बीज मंगाए?
जी। अगर कोई किसान भाई हमसे बीज खरीदना चाहता है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर हैं, इन पर आप संपर्क करके पूरे भारत में कहीं पर भी हो घर बैठे बीज को खरीद सकते हैं, चाहे महाराष्ट्र, बिहार, गुजरात, कहीं पर भी हो। और मैं किसान भाइयों से ये कहना चाहूँगा कि rajma ki kheti ज़रूर करें।
अच्छा सर, ये जो वैरायटी है ये कौन सी वैरायटी है?
देखो सर, ये है लाल चित्रा राजमा और ये जो हमारा सामान्य राजमा जो साठ, सत्तर, अस्सी रुपए किलो दुकान पे बिकता है उससे काफ़ी ज़्यादा महंगा है।
जी। हम्म।
अगर मैं इसकी कीमत की बात करूँ होलसेल की भी तो ये 120, 130, 140 रुपये प्रति किलो तो होलसेल मार्केट में बिकता है।
जी। जी जी।
और प्रति एकड़ अगर मैं इसके उत्पादन की बात करूँ तो सर ये 12 से 14 क्विंटल प्रति एकड़ अगर अच्छी ज़मीन है तो उसका उत्पादन लिया जा सकता है।
अच्छा।
जी।
अच्छा, यानी कि किसान भाई अपनी क्षमता के अनुसार इसका उत्पादन ले सकता है।
जी, और तो और सर इसके खेती कैसे, आपको मैंने बताया कि बुआई के समय इसमें डीएपी या यूरिया आप जरूर डालें। उसके 20 दिन बाद इसमें पहली सिंचाई होगी, उसके हर 15 दिन बाद इसमें सिंचाई होगी और पहले सिंचाई के बाद इसमें एक निराई गुड़ाई किसान को करानी होगी।
जी। अच्छा सर, ये फसल का समय कितना है?
सर इसका समय होता है एक, एक सौ पाँच से 110 दिन लास्ट समय है। वैसे 105 दिन में ये पक्कर तैयार होगी। अभी हमारी फसल को आज 103 दिन हुए हैं और ये पूरी हार्वेस्टिंग हमने तुड़ाई यानी कि इसकी कटाई करके रेडी कर ली है।
अच्छा।
और आप देख सकते हैं एक पेड़ पर, एक पेड़ पर 25 से 30 फली, आप खुद देखिए अपनी आंखों से, और ये राजमा निकल रहा है।
जी जी जी। जी जी जी, देखिए किसान भाइयों। जी।
एक पेड़ पे 25 से 30 फली है और एक फली के अंदर ये देखिए, एक फली के अंदर इसमें 7 से 8 दानों की संख्या निकल रही है, ये देखिए।
जी।
और कम खर्च में 100 दिन की फसल है, मात्र आसानी से इसका उत्पादन किया जा सकता है। इसके बाद किसान भाई ये जब ये मई के पहले हफ्ते में कट के तैयार हो जाती है, इसके बाद आप धान की फसल या चारे की फसल, अन्य फसल भी ले सकते हैं इसके बाद भी।
जी जी।
और कहीं किसान भाई तो गन्ने के साथ सह फसल इंटरक्रॉपिंग में भी rajma ki kheti कर सकते हैं।
हाँ सर, आपने हमें दूसरा खेत भी दिखाया था पहले, उसमें आपने गन्ने के खेत में इसकी फसल ले रहे हैं।
जी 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 जी।
तो सर आप कितने क्षेत्र में इसकी मतलब पैदावार ले रहे हैं?
देखो सर, मैं इस बार 4 एकड़ में rajma ki kheti कर रहा हूँ। 2 एकड़ मेरा यहाँ पर लगा हुआ है, 2 एकड़ मेरा कहीं दूसरे खेत पे है।
जी जी।
तो इसमें मैं 1 एकड़ में जैविक तरीके से करता हूँ, बाकी मैं रासायनिक तरीके से कर रहा हूँ।
अच्छा सर, अगर सर जैसे कि आपने बताया एक सौ तीस चालीस रुपये राजमे का रेट है, तो जैविक का भी यही रेट है?
जी जी। नहीं, थोड़ी देखो जैविक में उत्पादन कम होता है तो उसकी कीमतें थोड़ी ज़्यादा है।
जी जी।
वो किसान भाइयों को दो सौ रुपये प्रति किलो खाने का उसका देखो, क्योंकि उत्पादन कम है तो कीमतें ज़्यादा हो जाएंगी, लेकिन वो आपके शरीर के लिए, आपके सेहत के लिए बहुत अच्छा है।
जी जी जी।
उसकी दो सौ रुपये प्रति किलो है। बस राजमे अगर किसान भाई कर रहा है तो इसमें खर्च ज़्यादा नहीं आता rajma खेती में।
जी।
दिक्कत बस इसमें एक है, इसके बीज थोड़ा महंगा होता है, क्योंकि इसका जो बीज तैयार किया जाता है वो अच्छे तरीके से, जो अच्छे पौधे हैं होते हैं उन्हें खेत में रोक लिया जाता है, फिर उसकी कटाई करने के बाद उसके बीज दवाई लगा के स्टोर रखा जाता है, तो इसकी बीज की कीमतें थोड़ी महंगी पड़ती है।
जी।
बाकी rajma ki kheti किसान भाई कहीं भी इसे आसानी से बेच सकता है, क्योंकि किसानों को समस्या आती है बेचने की।
जी जी।
इसमें बेचने की समस्या किसान भाई अगर आपके मार्केट में अगर कहीं पर भी हो, आप अपनी नज़दीकी मंडी में बेचें, अगर मंडी में नहीं बिक रहा है तो आपके आसपास जो होलसेल के परचून के दुकानदार है आप उन्हें जाके दिखाएं एक सौ दस, एक सौ बीस रुपये किलो होलसेल थोक वाले में ख़रीद लेंगे। अगर वो भी नहीं खरीदते हैं तो बाई बैक ये लाल चित्रा जो राजमा की वैरायटी है जो हम आपको देंगे, हम बाई बैक ये किसान से ख़रीद भी लेते हैं।
जी।
और तो और
यानी कि किसान को अगर बेचने में दिक्कत आ रही है तो आप उसका खरीद भी लेंगे।
जी जी। खरीद भी लेंगे। अगर किसान भाई हमसे बीज खरीदता है, rajma ki kheti करता है, तो हमें समय समय पर उसे गाइड भी करते हैं कि rajma ki kheti उसे कैसे करनी चाहिए, किस समय क्या डालना चाहिए, तो पूरा तरीके से उसे पूरा समझा के गाइड भी किया जाता है।
अच्छा यानी कि जैसे उसने बुआई कर दी, अगर उसे कोई समस्या आ रही है तो उससे आप संपर्क कर, वो आपसे संपर्क करके जानकारी लेता रहे।
जी। जी जी। जी जी जी। जी, जानकारी ले।
किसान भाइयों, आपने देखा हमारे साथ जो युवा किसान थे उन्होंने आपने rajma ki kheti की जानकारी दी, और आप भी rajma ki kheti करें, क्योंकि कारण क्या है, आप एक फसल पे ना रहे डिपेंड, अपने क्षेत्र के हिसाब से एक फसल पर डिपेंड ना रहे, अलग अलग खेती करें, क्योंकि ये खेती ऐसी है अगर आप बेचने के लिए नहीं, खाने के लिए एक बीघा एक बीघा लगाए, क्योंकि उससे कारण क्या होता है, उससे ये है कि ये पैदावार आपको होगी, खाने में घर के खर्च में आराम से चल जाएगा।
जी सर, बिल्कुल।
क्योंकि किसान तो ये है कि उसे तो घर में भी खाना है।
आप देखिए सर, ये मेरा राजमा सूख के तैयार हो गया है।
जी जी जी।
इतना सारा राजमा था और एक जगह पे अब मैं इसको इकट्ठा करके एक पल्ली पे डालूंगा, ट्रैक्टर से चारों तरफ इस पे ट्रैक्टर चला जाएगा, ये हार्वेस्टिंग होके मेरा तैयार हो जाएगा।
जी जी। जी।
और मेरे पास इतने ऑर्डर आए हुए हैं, ये सारा मेरा लगभग आधा तो बिक चुका है अभी तक।
अच्छा सर, जैसे जी। अच्छा, जैसे कोई किसान भाई शुरुआत करना चाहता है, मात्र वो एक बीघा से शुरुआत करना चाहता है, क्योंकि जो नया किसान होता है वो डरता है नई खेती से, तो उसे एक बीघा में अगर उसकी हार्वेस्टिंग कर दी तो डंडे की सहायता से भी कर सकता है।
जी। जी बिल्कुल। हाँ, एक एक जगह डंडे से इकट्ठा करे, उस पर डंडा छेते, कुबाड़ को बाहर निकाले, हवा में निकाले, उड़ के वो तैयार।
जी।
और हम तो मिनिमम कोई किसान भाई दस किलो बीज ले रहा है तो दस किलो भी बाइक कोरियर उसे भेज दिया जाएगा पूरे भारत में कहीं से भी हो।
तो किसान भाइयों, आपको युवा किसान ने कितनी अच्छी जानकारी दी। तो आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।